प्रभात बच्चों, आज हम लोग स्वर संगम पेज नंबर ट्वेंटी फोर में कुछ अभ्यास प्रश्न दिए हैं, उनको हम लोग करेंगे। आइए हम लोग इसे करते हैं। क, चित्र पहचान कर उनके नाम लिखो। यहाँ पे चित्र है, उनके हमको नाम लिखना है। यहाँ पे मैंने लिखा है पहला चित्र का नाम कबूतर, दूसरा जो चित्र है ये चूहा का है तो यहाँ मैंने लिखा है चूहा। ये आलू का चित्र है तो मैंने यहाँ आलू लिखा है। ये है फूल तो हम लोग यहाँ लिखेंगे फूल। फूल का चित्र है तो हम लोग फूल लिखेंगे। अब हम लोग प्रश्न खा पर आते हैं। कोष्ठक में से सही शब्द छांट कर खाली स्थान भरो। ये कोष्ठक है, यहाँ से हम लोग को सही शब्द को लेना है और यहाँ पे खाली स्थान में भरना है। पहला, बबलू उठ, यहाँ होगा सूरज निकल आया, तो हम लोग इस कोष्ठक से सूरज को लेंगे। सूरज निकल आया, बब, बबलू उठ, सूरज निकल आया। सरजू, यहाँ से हम लोग लेंगे नाखून, यहाँ लेंगे नाखून, नाखून। सरजू नाखून काट कर आ। खुशबू, कालू को मत सता, यहाँ हम लोग लिखेंगे कालू। अब हम लोग प्रश्न गा को करेंगे। बड़ी ऊ की मात्रा लगाकर सही शब्द बनाओ। यहाँ पे शब्द इस तरह से दिया हुआ था बिना बड़ी ऊ की मात्रा लगे। यहाँ पे हम लोग, मैंने इसे बड़ी ऊ की मात्रा लगाकर सही शब्द बना दिया इस तरह से। चूहा, भालू, जूता, कपूर, मयूर, खुशबू, अमरूद, पतलून, कबूतर। इस तरह आप लोग भी इसे करोगे। अब हम लोग प्रश्न घ, चित्र देखकर वाक्य पूरे करो। दीपू, ये जो चित्र है यहाँ पे वही लिख देना था, ये जो खाली स्थान था उस पर। दीपू तरबूज खाकर इधर आ। पूनम झूला झूल रही थी। कालू कूड़ादान उधर रख। बच्चों, आप लोग भी इसे अपनी किताब स्वर संगम पेज नंबर ट्वेंटी फोर में इसे करोगे।